So welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस, जहाँ पे स्टडी करने वाले हैं कि कल के दिन Nifty प्लस bank nifty में क्या ट्रेड प्लान हो सकता है, डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ देखने वाले कि ऐसे कौन से स्टॉक है जहाँ पे इंट्राडे में कुछ अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। हर बार की तरह अपना एनालिसिस स्टार्ट होगा bank nifty से। bank nifty का यहाँ पे स्टडी करेंगे डेली टाइम फ्रेम में, और हमने हर बार की तरह जैसे हम कैंडल स्टिक स्टडी कर रहे थे यहाँ भी वही देखने वाले हैं। तो हमने कल के दिन क्या फॉलो किया कि मार्केट में एक inverted head and shoulder pattern बन रहा है। अब आइडियली हमें पता है जब भी inverted head and shoulder pattern बनता है मार्केट इसको ब्रेक करके ऊपर भागता है, यही पता है हमें, ठीक है। तो वीडियो प्लीज लास्ट तक जरूर देखना, कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट या कुछ इंपॉर्टेंट लर्निंग देने वाला हूँ। अभी एक लर्निंग मैं देने वाला हूँ। क्या लर्निंग है? लर्निंग ये है कि आज का कैंडल क्या फॉर्मेशन हुआ है। देखो आज का कैंडल जो फॉर्मेशन हुआ, मार्केट ऑलमोस्ट गैप ओपनिंग हुआ, फिर थोड़ा सेलिंग आया, फिर कहीं ना कहीं मार्केट ने यहाँ पे क्लोज दे दिया, यही हुआ है। देखो जब भी कभी मार्केट को ब्रेकआउट करना होता है तब अगर मार्केट गैप अप का कोई कैंडल बना दे, कोई भी कैंडल या कोई मूवमेंट ऐसा कर दे कि गैप अप हो जाए वहां पे, there is a 70 to 80% chance कि वो गैप अप जो होगा वो मार्केट का जो ब्रेकआउट के टाइम में जो आ रहा है वो फेल करेगा, मतलब ब्रेकआउट फेल करेगा। यहाँ पे 70 to 80% of the chance जब मार्केट ब्रेकआउट के टाइम में कोई ब्रेकआउट कैंडल बनाता है, मतलब ब्रेकआउट के टाइम में कोई गैप अप ओपनिंग या गैप डाउन, गैप डाउन नहीं बोलूंगा, गैप अप ओपनिंग अगर बनाता है जस्ट इस टाइप के रेजिस्टेंस के सामने कोई गैप ओपनिंग कैंडल बनाता है तो उसके फेल होने के चांसेस है 70 टू 80%। ये आप नोट करके रख सकते हैं। मतलब रिवर्सल क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल इंट्राडे में आप ऐसा पैटर्न देख रहे हो 30 मिनट या 15 मिनट टाइम फ्रेम में, राइट। तो नीचे ब्रेकडाउन आने के टाइम पे अगला जो कैंडल है वो सीधे यहाँ पे ओपन हो गया, वो सीधे यहाँ पे ओपन हो गया। तो होगा क्या, जस्ट because आगे से सेलिंग आ रहा था, यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुकिंग शुरू होगा, फिर मार्केट धीरे धीरे ऊपर जाके फिर शायद से बाद में नीचे फॉलो आउट कर दे। तो डायरेक्टली हम सेलिंग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, बट अगर मार्केट यहाँ का ही ओपन होता तो शायद से हम सेलिंग एक्सपेक्ट करते। तो सेम चीज यहाँ पे था इन केस ऑफ बाइंग, अगर मार्केट यहाँ का ही ओपन होता फिर अपसाइड जाता तो हम यहाँ पे bigger green colour candle expect कर सकते थे। चलो छोड़ो, आज जो मार्केट ने हो गया, अब फर्दर देखते हैं कि अभी भी क्या मार्केट में कोई बुलिशनेस बाकी है। मैं 15 मिनट चार्ट में आ गया। 15 मिनट चार्ट में कुछ इंटरेस्टिंग हमें देखने को मिला है। That is जो लेवल हमने कल के दिन मार्क किया था, that is upside में 44,800 आपको बोल बोली बताया था कि उसके ऊपर मार्केट जाता है तो बुलिश देखेंगे। मार्केट एग्जैक्टली वहीं से फॉल कर गया और जैसे फॉल किया सुबह सुबह इसने ऑलमोस्ट 300 पॉइंट का फॉल दे दिया, जो I think ये कैचेबल मोमेंट था, इसको हम कैच कर सकते थे। तो मार्केट ने यहाँ मोमेंट, यहाँ तक मूवमेंट किया, ऑलमोस्ट 44,300 तक मार्केट आया और continue यहाँ पे साइडवेज हो गया। ओपनिंग यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे क्लोजिंग ध्यान में रखना, इस रेंज के ऊपर क्लोजिंग होने की कोशिश किया, कहीं ना कहीं बायर्स अभी भी मार्केट में इंटैक्ट है। फाइन, देखो अब आ, कल के लिए वही दो लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। लेवल थोड़े वाइड हो चुके हैं। लेवल है अपसाइड में फोर्टी फोर सेवन हंड्रेड, दो मिनट एक बार ध्यान से देख लेते हैं कौन सा लेवल है, सेवन फिफ्टी सेवन हंड्रेड, हाँ इसको क्लियर रखते हैं। अपसाइड में forty four thousand seven fifty level, नहीं तो forty four thousand eight hundred level, ये दो लेवल अप, मतलब ये एक्चुअली एक रेजिस्टेंस लेवल बन जाएगा अपसाइड में। नीचे की तरफ फोर्टी फोर थ्री हंड्रेड या फोर्टी फोर टू एटी लेवल का जो रेंज है, ये रेजिस्टेंस, ये सपोर्ट हम कर सकते हैं। ये आपको माइंड में रखना है, मतलब इस रेंज के ऊपर कोई बुलिशनेस, इस रेंज के नीचे कोई मार्केट में बेरिशनेस देखने को मिल सकता है। ओके, आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखते हैं कि मार्केट ओपन कहाँ होता है, उस हिसाब से क्या प्लानिंग होगा। देखो कहीं ना कहीं अगर मार्केट गैप ओपनिंग हो रहा है, पॉसिबल है गैप ओपनिंग, एकदम पॉसिबल है। अगर मार्केट ने गैप ओपनिंग दे दिया इस हाई के ऊपर forty four seven twenty seven fifty के ऊपर गैप ओपनिंग दे दिया, आपको बस ये ऑब्जर्व करना है कि मार्केट में थोड़ा अगर सेलिंग आके मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पे सपोर्ट लेके अपना हाई ब्रेक करता है और उसके ऊपर कोई बुलिश पैटर्न बनाता है, तब जाके यहाँ पे कोई हम बुलिशनेस का ट्रेडिंग प्लान हम कर सकते हैं। जब तक उस हाई के ऊपर सस्टेन ना करे, ओपनिंग के ऊपर सस्टेन ना करे, मार्केट में कोई बुलिशनेस आने के चांसेस थोड़ा कम होगा, आपको वेट एंड वॉच करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मार्केट इस रेंज के अंदर रहे तो बेटर आप वेट एंड वॉच करना, कोई एग्रेसिव ट्रेड मत करना, ठीक है। चांसेस आर देयर मार्केट इस रेंज के अंदर साइडवेज चले जाएगा, जस्ट आज जैसे साइडवेज जा रखा है मार्केट। ओके चलो ये हो गया। चलो गैप अप का सीन। अब देखते हैं कि सर मार्केट गैप ओपनिंग हुआ नहीं, एकदम इस रेंज के अंदर ओपन हो गया, क्या करना है? ऐसे ऑप्शन बायर आपको वेट करना है, जब तक ये लेवल्स ब्रेक ना है तब तक कुछ आपको ट्रेडिंग नहीं करना है। बट ऐसे ऑप्शन सेलर आपको एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिलेगा option selling करने का, क्योंकि वैसे भी bank nifty का एक्सपायरी वेडनेसडे को होता है। वेडनेसडे से याद आया कि कल के दिन मैं गलती से वीडियो में बोल गया कि कल bank nifty का एक्सपायरी था, बट एक्चुअली एक्सपायरी नहीं था वो। मैं एकदम मैं नॉर्मली bank nifty में ट्रेड करता नहीं, तो मेरे एकदम दिमाग से चला गया था। बाद में फिर याद आया कि हाँ मंथली एक्सपायरी है, वीडियो बनाते बनाते तो लास्ट में मैंने बोला था कि दोनों में आज मंथली एक्सपायरी होने वाला, तो दैट वाज माय बैड कि मैं करेक्ट नहीं बोला, मैं गलत बोल दिया था, तो उसके लिए सॉरी। और एक कमेंट भी आई थिंक आया था इसके ऊपर कि सर आप गलत एक्सपायरी बता रहे हो। कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी फ्लो में निकल जाता है। मैं नॉर्मली NIFTY फॉलो करता हूँ तो NIFTY दिमाग पे चलता रहता है। ओके अच्छा, तो यहाँ पे साइडवेज अगर मार्केट जाता है तो वेट एंड वॉच करेंगे, कोई लेवल ब्रेकआउट करे तभी हम कोई ट्रेडिंग का कोई अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अब आ रहा है कि सर अगर मार्केट कहीं ना कहीं गैप डाउन ओपन हो गया, गैप डाउन कहाँ पे forty four thousand two hundred के आसपास ओपन होता है, तो क्या करना है? देखो अगर मार्केट यहाँ कहीं ओपन होता है तो वेट एंड वॉच करेंगे, मार्केट यहाँ पे कैसा रिएक्शन दे रहा है, क्या मार्केट यहाँ से कोई रिजेक्शन देके अपना लो ब्रेक कर रहा है। अगर ये सिनेरियो होता है तो हम बेरिश का ट्रेड प्लान करेंगे। अगर ऐसा नहीं होता, मार्केट इसके ऊपर आता है तो chances are there slow and steady market ऊपर जाएगा। आप कोई डायरेक्शनल ट्रेड यहाँ पे प्लान कर सकते हैं बुलिशनेस के लिए। ओके आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। आ, तो यहाँ पे हमने स्टडी किया डीपली bank nifty को। एक बार क्विकली NIFTY देख लेते हैं कि NIFTY क्या कर रहा है। NIFTY का अगर डेली कैंडल यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं, डेली कैंडल में हुआ क्या, मार्केट ओपन हुआ, फिर नीचे आया, फिर ऊपर क्लोजिंग दिया। कोई भी नेगेटिविटी यहाँ पे हम नहीं देख सकते। यहाँ पे अगर शैडो भी देखोगे NIFTY का डेली कैंडल में शैडो भी डाउन साइड में बना है, कहीं ना कहीं मार्केट नीचे आके फिर ऊपर क्लोज करा, तो मतलब this is a bullish candle, अभी भी बुलिशनेस मार्केट में कायम है। इसका मतलब एकदम भी नहीं कि मार्केट ऊपर से नीचे फॉल करेगा। हाँ, फॉल तभी आएगा जब तक आज का लो ना ब्रेक कर जाए, तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम अभी तक करेगा नेक्स्ट दिन के लिए। फाइन, चलो अब आते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम में, देखते हैं कि आज मार्केट ने कैसा मोमेंटम किया और कल के लिए क्या प्लानिंग यहाँ पे हो सकता है। आ, अगर आपको याद हो, अनएक्सपेक्टेड हमने जो एनालिसिस किया, वैसे मार्केट ने मोमेंटम भी किया कल के दिन में। मैंने आपको दो लाइन बना के दिए थे। अपसाइड में ट्वेंटी वन थाउजेंड देखो लाइन एकदम सेम है, आप देख सकते हो twenty one thousand one thirty to one twenty seven का लाइन आपको बताया था कि एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, इसके ऊपर जाने से ही हम कुछ प्लानिंग करेंगे। एग्जैक्टली हुआ क्या, मार्केट ने यहीं से फॉल दे दिया। क्या हम इसको कोई मैजिक बोल सकते हैं? बहुत लोग यही सोचेंगे कि मैंने रैंडम एक लाइन दे दिया, क्या ये मैजिक है? No, this is not a magic, this is just a logic. Logic क्या था? बहुत लोगों ने एकदम ध्यान ही नहीं दिया लॉजिक क्या था। क्या लॉजिक था? यहाँ पे आपको डेली टाइम फ्रेम में जाता हूँ, मेरा लॉजिक एकदम सिंपल था, दैट इज दिस थिंग। मैं एग्जैक्ट पॉइंट भी नहीं बोलूँगा, मैंने आपको बोला था कि मैं ऑलमोस्ट कोशिश कर रहा हूँ ये जो गैप बना है मार्केट में यहाँ पे एक लाइन खींचने का। ध्यान से कल का वीडियो देखना, मैंने बोला था कि नॉर्मली जब भी मार्केट ये गैप फिल करता है, ये रेजिस्टेंस बा अगर मार्केट नीचे आ रहा है तो ये गैप एक सपोर्ट का काम कर सकता है, राइट। फॉर दैट रीजन हमने ये लाइन बनाया और मार्केट ने एग्जैक्टली वही किया सुबह सुबह। तो हमने क्या कोई मैजिक बोला? नहीं, दिस इज अ नॉर्मल, ये नॉर्मल सिनेरियो मार्केट में, ठीक है। अब लोग, कई लोग समझते हैं ना कि मैजिक चल रहा है यहाँ पे, ना, ऐसा कोई मैजिक नहीं है। मैं कोई एनालिसिस जो भी दे रहा हूँ this is based on past history. हम हिस्ट्री में जैसा मोमेंटम देख के आते हैं उस हिसाब से अपना एनालिसिस करते हैं। और डाउन साइड में मैंने क्या बोला कि अगर ट्वेंटी थाउजेंड एट्टी लेवल ब्रेक होता है तो एक बिगर फॉल हमें देखने को मिल सकता है। तो जैसे ही फॉल आया ऑलमोस्ट फिफ्टी टू सिक्सटी पॉइंट का मोमेंटम यहाँ पे मिला और एक ही कैंडल के अंदर आ गया फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम। और क्या हम इसको और भी पहले से गेस कर सकते थे? हाँ, ऑलमोस्ट बहुत पहले से इसको हम पकड़ सकते थे, तो इतना बड़ा फॉल भी हम ले सकते थे यहाँ पर, राइट। चलो अब फिर ये तो हो गया। आज का अगर मार्केट देखें, यहाँ पे हम डेटा ध्यान से देखें, डेटा क्या चल रहा था। आ, हाँ, सुबह के साढ़े दस के आसपास जो हमने डेटा पोस्ट किया, यहाँ पे ध्यान से देखने क्या चल रहा था। अब डेटा कभी-कभी बहुत कुछ स्टोरी बता देता है। आ, यहाँ पे देखोगे ट्वेंटी थाउजेंड लेवल पे पुट साइड में जो टोटल हुआ था that was huge, one seventy three lakhs, one C R seventy three lakhs. Put writers यहाँ बैठे थे, दैट मीन्स ये सपोर्ट बना के बैठे। वहीं पे अगर हम ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड में आते हैं, यहाँ पे देखोगे two C R, two point two two C R, two C R twenty two lakhs यहाँ पे कॉल सेलर बैठे थे। दैट मीन्स ये रजिस्टर से काम करेगा, मतलब मार्केट इसी रेंज के अंदर ही ट्रैप हुआ रहेगा, ये सुबह सुबह पता चल गया था। अब इसको बोलते हैं हम डेटा स्टडी। तो एवरीडे वीडियो continue देखते रहना, मैं कोशिश करूंगा छोटा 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 करके आपको option chain analysis सिखा पाऊं, ये मेरा कोशिश रहेगा। बट इसके लिए आपको रोज वीडियो देखना है, गैप करोगे भूल जाओगे, मिस कर जाओगे, उसमें मैं कुछ नहीं बोल सकता, ठीक है। जिस दिन पॉसिबल होगा मैं जरूर ऐसा धीरे धीरे करके बताता रहूंगा। तो this is an simple idea, जब मार्केट ह्यूज ओपन इंटरेस्ट के बीच में ट्रैप होता है तो मार्केट साइडवेज जा सकता था, तो वही है जो हमने देखने को मिला। तो यहाँ पे कोई भी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी का वो था, अगर मार्केट ट्वेंटी थाउजेंड लेवल के, मतलब ये तो देखो ऊपर होगा, ट्वेंटी थाउजेंड लेवल यहाँ पे ऊपर दिखा रहा है या नीचे दिखा रहा है, मतलब ये सपोर्ट का काम कर रहा है। अगर लाइव मार्केट में ट्वेंटी थाउजेंड लेवल के नीचे आता, हाँ, अगर लाइव मार्केट में ट्वेंटी थाउजेंड लेवल के अगर मार्केट नीचे आता तो बियरिश अपॉर्चुनिटी होता, और वैसे ही ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड लेवल के ऊपर जाता तो एक बुलिश अपॉर्चुनिटी होता। ठीक है, ये हमने डेटा, डेटा ने हमें ये चीज बताया, तो यही एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखने को मिल सकता था। आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। This was just an data analysis. तो यहीं पे अगर हम फर्दर देखें, मार्केट एग्जैक्टली इसी रेंज के अंदर सुबह सुबह ट्रैप था और बाद में एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। अभी ब्रेकआउट बहुत इंटरेस्टिंग है। आज के जो हाई बना था सुबह एकदम उसी के आसपास इसने क्लोजिंग दिया, काइंड ऑफ एक हैमर कैंडल, हैमर बोल सकते हैं, हैंगिंग मैन भी बोल सकते हैं, हैमर नहीं होगा एक्चुअली, हैंगिंग मैन कैंडल इसने बनाया डेली टाइम फ्रेम में। अब यही आ, कुछ इंपॉर्टेंट लेवल हमें प्रोवाइड कर रहा है कल के लिए। अपसाइड में एक लेवल है twenty thousand one forty level draw करके रखो, डाउन साइड में जो लेवल है twenty thousand, yes twenty thousand level हम बोल सकते हैं। तो ये दो लेवल है जो एक डिसीजन दे सकते हैं कि मार्केट बुलिश या बियरिश हो सकता है। फाइन, चलो अब देखते हैं कि कल अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग हो गया, देखो बहुत ज्यादा गैप ओपनिंग नहीं होना चाहिए। कीप इन माइंड यहाँ से यहाँ अगर मार्केट ओपनिंग होता है तो ऑलमोस्ट 90 पॉइंट गैप अप होता है। अगर मार्केट 90 पॉइंट गैप अप हो गया, 80% चांसेस है कि यहाँ से एक बियरिशनेस मूवमेंट देखने को मिल सकता है अप टू दिस लेवल। यहाँ से मार्केट फर्दर डिसाइड करेगा कि मुझे ऊपर जाना है ना नीचे जाना है। तो अगर आप स्मार्ट हो आप अपने हिसाब से ट्रेडिंग प्लान कर सकते हो, बट बिगर फॉल का एक्सपेक्टेशन मत करना, chances are there market support लेके फिर ऊपर जाएगा। फाइन, ये तो हो गया ह्यूज गैप ओपनिंग। अगर हम देखा कि मार्केट कहीं ना कहीं 150, 175 के आसपास ओपन हो रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ पे क्या प्लानिंग करना है, हम वेट एंड वॉच करेंगे। अगर मार्केट नीचे आता है, यहाँ पे कहीं पे सपोर्ट लेके अपने हाई ब्रेक करता है, उसके ऊपर सस्टेन करता है, तो डेफिनेटली हम बुलिश का ट्रेड प्लान करेंगे। फर्स्ट इमीडिएट टारगेट आपका ऐसा कुछ लेवल हो सकता है, और देन अगर आप फर्दर ट्रेड में बैठ रहे हो तो one is to two, one is to one का भी रिस्क टू रिवॉर्ड आप मेंटेन कर सकते हो। हमें बियरिश तब तक नहीं होना जब तक मार्केट आज का लो ब्रेक ना कर जाए। फाइन, चलो अब देखते हैं कि सर अगर कहीं ना कहीं मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन हो गया, आई होप आप स्मार्ट हो, आपको समझ आ गया होगा। रेंज के अंदर ओपन होने से आप वेट एंड वॉच करेंगे, जब तक रेंज ब्रेकआउट नहीं होता तब तक कोई भी option buying का सिनेरियो यहाँ पे नहीं देखना है। फाइन, option selling देख सकते हैं, दैट विल वर्क। ओके, अब आता है कि सर अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया तो क्या करना है। देखो गैप डाउन के सीन में आपको ये ट्वेंटी थाउजेंड लेवल एक है यहाँ पे, एकदम यहाँ पे आपको इसका ध्यान में रखना है कि अगर गैप डाउन के सीन में मार्केट किसी भी तरह से ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे सस्टेन कर रहा है, कोई बियरिश पैटर्न बना रहा है, डेटा भी यहाँ पे मैच कर रहा है, तब जाके कोई बियरिश ट्रेड प्लान हो सकता है। अप टू नाइनटीन थाउजेंड एट एट्टी या नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का एक टारगेट हो सकता है, और फर्दर फॉल करे तो एट फोर्टी, एट फिफ्टी तक का भी टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। ओके, अच्छा एक और कमेंट आया था, that was a interesting comment, जैसे थोड़ी देर पहले मैंने बोला लास्ट वीडियो में बहुत कमेंट आया था, तो मैं पढ़ने का मैं एवरीडे पढ़ता हूँ कमेंट आपका। एक कमेंट आया था, सर आप तो बुलिश से बताते हो, आप तो बियरिश से बताते हो, तो मार्केट किसी ना किसी तरफ तो जाएगा ही जाएगा। यस डेफिनेटली जाएगा, बट जो मैं यूनिकली बताता हूँ आपको लेवल्स बताता हूँ कि कौन से लेवल के ऊपर बुलिश हो सकता है, कौन से लेवल के नीचे बियरिश होता है, जिसकी वजह से एटलीस्ट आप गलत ट्रेड ना लो। मेरा व्यू ये रहता है कि अगर आपको दिख रहा है मार्केट उसके ऊपर जा रहा है तो आप ओनली बुलिश देखो, वहां पे कोई बेरिश पैटर्न मत देखो। बेरिश तब जाना अगर वो फेल होता है। अगर मार्केट फॉर एग्जाम्पल आज का अगर सिनेरियो देखें, अगर मार्केट इसके नीचे आता है तो मैं बेरिश ले सकता हूँ। ये जस्ट आपको एक आइडिया देने के लिए, ठीक है। मैं कभी मार्केट को प्रेडिक्ट नहीं करता, हाँ एनालिसिस कभी कभी देता हूँ कि ये होने से ऐसा मोमेंटम हो सकता है, तो वही कभी कभी गलती से बूस्टिंग हो जाता है मुझसे कि चलो ये बोला था ये हो गया। अगली बार से नहीं करूंगा, बट आपको नॉर्मल सेंटीमेंट में बताता रहूंगा कि क्या क्या हो रहा है। फाइन, अब आगे बढ़ते हैं, आप देखते हैं कि ऐसे कौन से स्टॉक है जिनको हम अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं फॉर इंट्राडे। बट उससे पहले आज के कुछ स्टॉक देख लेते हैं उन्होंने कैसा मोमेंटम किया। आ, सबसे पहले डाबर था जो हमने आज के लिए प्रोवाइड किया था, तो मार्केट हुआ क्या, एकदम इस रेंज को सुबह सुबह ब्रेक किया, ऑलमोस्ट कितने बजे के आसपास, यहाँ पे टाइमिंग देखेंगे, टाइमिंग है 10:45 के आसपास ब्रेकआउट किया, फिर सस्टेन होकर फिर ऊपर भागा। तो लास्ट में अच्छा मोमेंटम दिया, तो देर इज अ चांस कि यहाँ से मार्केट बाउंस बैक कर सकता है। मैं डेली टाइम फ्रेम का बात करूँ, आई डोंट नो अगर आपने वीडियो लास्ट दिन देखा कि नहीं देखा, देखो एग्जैक्टली हुआ क्या, मैं आपको बताया था कि चांसेस आर देयर कि मार्केट थोड़ा बुलिशनेस दिखाता है, क्योंकि दो रिजेक्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आज ही वही मिला, मार्केट ने अपसाइड में मूव दे दिया, तो देर इज अ चांस ये थोड़ा सा बुलिशनेस यहाँ तक भी continue कर दे और स्विंग ट्रेडिंग या शॉर्ट टर्म के लिए, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे प्लानिंग कर सकते हो, ठीक है। अब चलो अब आते हैं अगले स्टॉक में। अगला स्टॉक जो था दैट वाज लुपिन। अब लुपिन का तो क्या ही कहना, देखो एग्जैक्टली इसने क्या किया, एकदम फ्लैट ओपन हुआ यहाँ पे, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, सपोर्ट लेकर सीधा ऊपर भागा। तो आई होप यहाँ पे कुछ अच्छा खासा प्रॉफिट हमें देखने को मिला होगा अगर आपने डायरेक्शनल ट्रेड लिया होता तो, राइट। और मैं बूस्ट नहीं कर रहा, नहीं तो बोलोगे सर आप तो बूस्ट करे जा रहे हो, अपने आपका कहानी बोले जा रहे हो, मैं और वो सब कुछ नहीं बोल रहा, बाकी आप स्मार्ट हो, आपको पता चल गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आएंगे डीएलएफ में। डीएलएफ में मैंने आपको आई थिंक मैंने बोला था, मुझे करेक्ट याद नहीं है, 632 के नीचे हमने बोला था, और जैसे मार्केट इसके नीचे आया 5 मिनट टाइम फ्रेम में एंट्री यहाँ पे बन रहा था और मार्केट ने अच्छा खासा फॉल दिया। तो अगेन मोर देन 1:1 का रिस्क टू रिवॉर्ड यहाँ पे हम देखने को मिला था, बहुत अच्छा फॉल मिला। आउट ऑफ 3 स्टॉक दो स्टॉक में अच्छा खासा मोमेंटम मिला, तो अच्छा खासा प्रॉफिट वहां भी मिल सकता था। अब देखते हैं कि कल के लिए कौन सा स्टॉक अपने वॉच लिस्ट में रखना है। तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पे वॉच लिस्ट में रखने वाले दैट इज वोल्टास। मैं डेली टाइम फ्रेम में आना चाहूंगा इस, और इस स्टॉक को हमने पहले भी स्टडी कर रखा है, ठीक है। स्विंग ट्रेडर्स या मिड टर्म ट्रेडर्स आप अलर्ट हो जाओ, बहुत अच्छा स्टॉक यहाँ पे हमें मिल चुका है। इंट्राडे प्लेयर्स तो आपके लिए है भी, क्योंकि this was a support level daily time frame में वोल्टास के वोल्टास के पास हमने लास्ट दिन में कुछ ऐसा देखा था कि अगर मार्केट लो ब्रेक करे तो फॉल मिलेगा, फॉल मिला और आज के आज इसने रिबाउंस कर दिया एग्जैक्टली यहाँ पे सपोर्ट लेके। अब चांसेस आर ह्यूज नेक्स्ट दिन में अगर इसका हाई ब्रेक करता है तो मार्केट अगेन एक बुलिश मोमेंटम यहाँ पे दे सकता है। मैं ये नहीं बोलूंगा कहां तक मूव करेगा, बट हाँ एक बुलिश मोमेंटम यहाँ पे एक्सपेक्टेड है अगर मार्केट आज का हाई ब्रेक करता है तो। उसी हिसाब से यहाँ पे अगर 15 मिनट टाइम फ्रेम में आते हैं, कोई पैटर्न यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा वो देख लेते हैं। देखो अब वैसे तो कोई पैटर्न फॉर्मेशन यहाँ नहीं हो रहा, अगर आप जबरदस्ती बनाना चाहो तो एक राउंडिंग बॉटम बन रहा है, आ, अगर और जबरदस्ती बनाना चाहो तो यहाँ पे कप एंड हैंडल बन रहा है, ठीक है। बट मैं वैसे पैटर्न यहाँ पे नहीं देख रहा, नॉर्मल Support resistance में जा रहा हूँ। हमने देखा कि आज बारह एक बजे के बाद मार्केट यहाँ पे साइडवेज था, तो यही हमारा कल के लिए एक ट्रिगर हो सकता है। अगर इस हाई के ऊपर मार्केट सस्टेन करे that is above 830 level, तो एक बुलिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है। और बीरिशनेस आने के लिए मार्केट को एटलीस्ट मैं थोड़ा सा लो लेवल पे जाऊंगा, 822 लेवल। अगर हमने देखा कि मार्केट कल 822 के नीचे सस्टेन करता है तो यहाँ पे हम कोई बेरिश प्लानिंग कर सकते हैं, but don't go for a bigger target. Possible है मार्केट यहाँ से बाउंस बैक करके फिर ऊपर जाए। ओके, तो सबसे पहला स्टॉक जो है कल के लिए दैट इज वोल्टास, तो please you can keep this stock in your watch list. अब अगला स्टॉक आते हैं, अगला स्टॉक है यहाँ पे बिरला सॉफ्ट। Uh, कुछ इंटरेस्टिंग यहाँ पे मुझे देखने को मिल रहा है और इस टाइप के स्टॉक हमने पहले भी डिस्कस कर रखे हैं। ध्यान से देखना, 15 मिनट टाइम फ्रेम है, इस पर्टिकुलर लेवल के आसपास continue रिजेक्शन मिला, साथ ही साथ यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न मिल गया। अब there is a higher scope, ये there is a higher opportunity कि मार्केट वन साइड मोमेंटम कर सकता है, राइट। तो अप साइड में अगर मार्केट को मोमेंटम करना है, दो मिनट इसका डेली टाइम फ्रेम देख लेते हैं और भी इंटरेस्टिंग लगेगा। और डेली टाइम फ्रेम देखो, डेली टाइम फ्रेम में स्टॉक एकदम बुलिश है, ये थोड़े दिन पहले पुल बैक दिया, फिर धीरे धीरे अप साइड जा रहा है। तो अगर ये रेंज ब्रेकआउट होता है तो बिगर मोमेंटम मिलेगा। तो वापस आते हैं फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में, तो यहाँ पे हमें जो नेक्स्ट लेवल देखना है दैट इज 635 लेवल। तो कल अगर ये स्टॉक 635 के ऊपर जाता हुआ दिखता है और कोई बुलिश पैटर्न बनाता है तभी जाके कोई बुलिश ट्रेड प्लान यहाँ पे कर सकते हैं। डाउन साइड में 624 का वेट करेंगे, अगर ये 624 के नीचे सस्टेन करता है और फर्दर कोई बेरिश पैटर्न बनाने से हम कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। बुलिश के साइड में आप more than one is to one का टारगेट सेट कर सकते हैं, but in case of bearish one is to one target is enough. Okay, I hope clear हो गया। ये था हमारा सेकंड स्टॉक। अगला स्टॉक यहाँ पे देखने वाला है, अगला स्टॉक यहाँ पे Aurobindo pharma daily time frame में आएंगे और इंटरेस्टिंग लग रहा है। देखो एकदम क्या बोलो, यहाँ पे परफेक्ट बुलिश स्टॉक है, डेली टाइम फ्रेम ऊपर ही ऊपर भाग रहा है। थोड़े दिन पहले इसने मतलब एक दो दिन पहले 28 और 29 को थोड़ा पुल बैक लिया और आज उनके हाई के ऊपर क्लोजिंग करा। तो there is a huge opportunity या there is a higher chance कि मार्केट फर्दर अपसाइड जा सकता है यहाँ पे। तो इसको डेफिनेटली वॉच लिस्ट में रखेंगे। 15 मिनट टाइम फ्रेम में आते हैं, देखते हैं कोई पैटर्न कुछ बन रहा है कि नहीं। देखो यहाँ पे जस्ट लाइक प्रीवियस स्टॉक हम देख सकते हैं कि आज मार्केट ने मोमेंटम दिया, फिर मार्केट continue साइडवेज हो गया और लास्ट में इसने क्लोजिंग यहाँ पे दिया। तो कल के दिन जस्ट एकदम वेट करेंगे 1050 लेवल का। अगर ये स्टॉक 1050 के ऊपर सस्टेन करता है तो कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, और अगर ये स्टॉक नीचे की तरफ 1030 और ना 1035 के नीचे सस्टेन करता है तो बीरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। बीरिश के लिए बिगर टारगेट के लिए नहीं जाएंगे, मैक्सिमम वन इस टू वन का टारगेट होगा। और अगर मार्केट बुलिश आता है 1050 के ऊपर तो वन इस टू वन से ज्यादा का टारगेट भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, आई होप क्लियर हो गया। तो आज का वीडियो यहीं पे रखने वाला हूँ, थोड़ा सा लंबा हो रहा है वीडियो क्योंकि बहुत कुछ समझाना पड़ रहा है, तो फिर आज यहीं पे एंड करेंगे। और प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताना जो भी धीरे धीरे जो वीडियो लंबा कर रहा हूँ इसमें कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, जो डिटेल बता रहा हूँ उसमें कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, ठीक अच्छा लग रहा है कि नहीं, थोड़ा अपना फीडबैक दीजिए तो उस हिसाब से अपने एनालिसिस में चेंज करता रहूंगा। ठीक है, तो थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you very much.